नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। दोस्तों, एक बार फिर आपके लिए एक और नई जानकारी लेकर हाजिर हुए हैं। Ration card को लेकर एक बड़ी खबर सामने आ रही है। जैसे कि दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं, अभी तक जो हमारे पास Ration card है एक किताब की तरह है। साथ ही राशन वितरण वाले आपको राशन तब देते हैं जब आप अपना अंगूठा मशीन पर लगाते हैं और आपकी फिंगरप्रिंट स्कैन होने के बाद आपको राशन मिलता है। दोस्तों, बहुत से व्यक्ति ऐसे हैं जिनके फिंगरप्रिंट के निशान मशीन नहीं पकड़ पाती है, उनका फिंगरप्रिंट नहीं आता है। उन सभी के लिए एक बहुत बड़ी समस्या है। लेकिन दोस्तों, सरकार ने उनकी यह समस्या भी ख़त्म कर दी है। अब सरकार द्वारा smart ration card जारी किया जा रहा है, जिससे कि दोस्तों आपकी फिंगरप्रिंट की समस्या ख़त्म हो जाएगी। जो आपका राशन smart ration card होगा वह देखने में एक आधार कार्ड जैसा लगेगा। जैसे कि दोस्तों आधार कार्ड में भी क्यूआर कोड होता है, उसी प्रकार smart ration card में भी क्यूआर कोड देखने को मिलेगा। अगर दोस्तों आप अपना smart ration card किसी भी राशन डीलर की दुकान पर लेकर जाते हैं तो फिर वहाँ फिंगरप्रिंट की आवश्यकता नहीं होगी, बल्कि राशन दुकानदार आपके smart ration card के क्यूआर कोड को स्कैन करेगा और आपको राशन दे देगा। दोस्तों, यह उन व्यक्तियों के लिए बड़ी खुशखबरी है जिनका फिंगरप्रिंट मशीन नहीं पकड़ पाती है। दोस्तों, आप स्मार्ट कार्ड कैसे बनवा सकते हैं, कैसे प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं, यह सभी की जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। अगर आप भी अपना स्मार्ट कार्ड download करना चाहते हैं तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, तभी जानकारी आप अच्छे से जान पाएंगे। यह जानकारी हम आपको लाइव देने वाले हैं। Digital ration card को कैसे आप घर बैठे download कर सकते हैं, वह भी अपने फ़ोन से। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा निवेदन है, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा। यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि दोस्तों इस तरह की हम नई नई जानकारियाँ आपके लिए लेकर आते रहते हैं। चलिए दोस्तों, अब हम वीडियो को शुरू कर लेते हैं और आपको लेकर चलते हैं गूगल क्रोम ब्राउज़र पर। दोस्तों, उससे पहले हम आपको बता दें कि जो आपका smart ration card होगा वो कुछ देखने में इस प्रकार का होगा, जैसे आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। अब हम दोस्तों आपको गूगल क्रोम ब्राउज़र पर लेकर चलते हैं।
दोस्तों आप देख सकते हैं हम आपको गूगल क्रोम ब्राउज़र पर लेकर आ चुके हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आपको सर्च करना है, सर्च में लिखना है एन एफ एस ए। चलिए दोस्तों हम भी यहाँ पर लिख देते हैं एन एफ एस ए। इतना लिख देने के बाद आपको सिर्फ दोस्तों ये सर्च कर लेना है। जैसे ही आप ये सर्च करेंगे तो फिर आपके सामने एक इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा और सबसे शुरू में ही दोस्तों आपको यहाँ पर जो इसकी Ration Card की ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पर आपको लिखा मिल जाएगा, आपको वेबसाइट दिख जाएगी, आपको इस पर क्लिक कर देना है। लेकिन दोस्तों सुनिए, उससे पहले आपको यहाँ पर थ्री डॉट्स पर जाना है। यहाँ पर जाने के बाद आपको अपने फ़ोन में डेस्कटॉप साइट ओपन कर लेनी है। दोस्तों आप देख, देख सकते हैं हमने ओपन पहले से ही कर रखी है। उसके बाद आपने इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है। जैसे ही आप ये वेबसाइट ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको बहुत, बहुत तरह के ऑप्शन दोस्तों देखने को मिल जाएंगे, आप पढ़ सकते हैं। और साथ ही दोस्तों आप पर दिख जाएगा national food security portal, department of food and public distribution, government of India. इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आ जाने के बाद यहाँ पर आपको एक ये नाम दिख रहा होगा Ration Card, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने फिर दोस्तों दो तरह के ऑप्शन दिख जाएंगे। यहाँ पर पहला ऑप्शन है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वाला व्यू Ration Card डैशबोर्ड। दूसरा पॉइंट है दोस्तों ration card details on state portal, आपको दूसरे नंबर पर ही क्लिक करना है। चलिए दोस्तों हम इस पर क्लिक कर देते हैं। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। देख रहे हैं दोस्तों आप, जैसे ही आपके सामने इंटरफेस ओपन हो जाता है, आप यहाँ पर भारत देश के अंदर जितने भी स्टेट आते हैं, टेरिटरीज आते हैं, सभी के नाम आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। अब दोस्तों इसमें से जो भी आपका स्टेट पड़ता है, आपका स्टेट है, वह आपको सिलेक्ट कर लेना है। इन सभी स्टेट में से कोई भी जो आपका स्टेट है सिलेक्ट कर लेने के बाद आपको क्लिक कर देना है। एग्जाम्पल के तौर पर हम यहाँ पर हिमाचल सेलेक्ट कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर आपको ये देख रहे हैं, यहाँ पर आपको दोस्तों ओके के बटन पर ओके कर देना है। जैसे हमने ओके कर दिया है, इसको दोस्तों यहाँ पर कट कर देना है। आप देख सकते हैं हमारे सामने एक अगला पेज ओपन हो चुका है। अब दोस्तों आपको फिर से ही यहाँ पर जाना है थ्री डॉट्स पर, ठीक है ना दोस्तों, यहाँ पर आपको जाना है। जाने के बाद फिर से आपको अपने फ़ोन में दोस्तों ये डेस्कटॉप साइट ओपन कर लेनी है आपको यहाँ से।
हमने ओपन कर ली है दोस्तों। जैसे ओपन करेंगे तो आपके सामने जो अगला इंटरफेस होगा इस ऑफिशियल वेबसाइट का कुछ इस प्रकार से होगा। यहाँ पर आप ये नाम देख सकते हैं, आपको बहुत तरह के नाम दिख जाएंगे दोस्तों। अपडेट मोबाइल नंबर मिल जाएगा, मोबाइल सीडिंग्स रिपोर्ट्स मिल जाएगी, एफएसए Ration Card मिल जाएगा, बहुत तरह की दोस्तों आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। सिर्फ आपको दोस्तों होम के बटन पर आपको लिखा है ना दोस्तों यहाँ पर होम, आपको इस पर ही क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो जो अगला इंटरफेस है आपको इस तरह का दिखाई देगा। यहाँ पर आप, आपको इस तरह से लिस्ट एक दिखाई देगी इस कोने में साइड में। फिर दोस्तों यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिएंगे, प्रिंट Ration Card और E P D S call centre और साथ ही दोस्तों एनिवेटर्स पोर्टल, साथ ही एच पी यहाँ पर दिख जाएगा। उसके बाद आपको इनमें से किसी पर भी क्लिक नहीं करना है, सिर्फ एक ऑप्शन पर क्लिक करना है इनमें से जो आपको दिख रहा है प्रिंट Ration Card. जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस दोबारा से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप दोस्तों अब ध्यान से समझिएगा जो हम आपको समझाना चाह रहे हैं। यहाँ पर देख सक-, देख सकते हैं आप E P D S transparency portal Himachal Pradesh, यानी कि जिस भी जो आपका राज्य है अगर आप सेलेक्ट सर्च कर रहे हैं तो फिर उनका नाम आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। साइड में कुछ इस तरह की इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिल जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं प्रिंट Ration Card. उसके बाद आपको इस तरह से स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है। जैसे आप नीचे आ जाएंगे तो दोस्तों एग्जाम्पल के तौर पर एनएफएसए वालों ने, वेबसाइट वालों ने दिखा रखा है, यहाँ पर जो आपका smart ration card होगा वो देखने में कुछ इस तरह का होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं Ration Card कैटेगरी, साथ ही दोस्तों Ration Card नंबर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा जब आप अपना Ration Card download करेंगे, smart ration card. फिर दोस्तों हेड फैमिली मिल जाएगी, F P S I D मिल जाएगी, एफ पी एस नेम मिल जाएगा, डिस्ट्रिक्ट नेम मिल जाएगा और साथ ही दोस्तों ब्लॉक नेम मिल जाएगा, G P M C N P N A C, सभी की जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। अब दोस्तों लास्ट में यहाँ पर आता है ये, यानी कि देख सकते हैं सीरियल नंबर, यहाँ पर नेम दिख जाएंगे जितने आपके Ration Card में नेम जुड़े हुए हैं। और साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको sign signature authority, sign of holders, यानी कि जो Ration Card है उनके साइन वगैरह सभी की जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। अब दोस्तों यहाँ पर हम आपको एग्जाम्पल के तौर पर एक जो Ration Card है दोस्तों, smart ration card है, वह download करके दिखाएंगे। दोस्तों उनकी जानकारी, किसी की जानकारी हम यहाँ पर शो नहीं कर सकते दोस्तों, किसी की प्राइवेसी, इसलिए हम आपको हाइड कर देंगे उसको, पर लेकिन आपको दिखा देंगे उसमें किस तरह की जानकारी दिख जाती है। आप दोस्तों देखिएगा हम आपको कैसे दिखाते हैं।
चलिए दोस्तों, अब मैं यहाँ पर जो आपको करना क्या है, जो सिलेक्ट इनपुट टाइप है दोस्तों, यहाँ पर इसको आपने क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो फिर इसमें दोस्तों दो ऑप्शन दिख जाएंगे आपको। अगर आपने अपना आधार कार्ड नंबर जुड़ा रखा है अपने Ration Card से तो आपको इस पर क्लिक कर सकते हैं। दो ऑप्शन बता रखे हैं दोस्तों, स्मार्ट कार्ड download करने के, और दूसरा है आईडी Ration Card. अगर आपके पास आईडी Ration Card है तो फिर आप इससे भी निकाल सकते हैं। हम दोस्तों यहाँ पर आपको राशन आईडी कार्ड से निकाल कर दिखाएंगे। चलिए दोस्तों, हम इस पर क्लिक कर देते हैं। जैसे इस पर क्लिक करेंगे, अब दोस्तों यहाँ पर हमें अपने Ration Card आईडी का नंबर डालना होगा। इस बॉक्स में हम दोस्तों नंबर डाल देते हैं। दोस्तों हमने Ration Card आईडी नंबर डाल दिया है। अब हम यहाँ पर इसको सर्च कर लेते हैं। जैसे ही आप सर्च कर पाएंगे तो फिर आपके सामने जो आपका स्मार्ट आईडी कार्ड होगा वह ओपन हो जाएगा। दोस्तों हम यहाँ पर उनके नाम भी नहीं बता सकते हैं, हम किसी की इन्फॉर्मेशन लीक नहीं करेंगे। अब दोस्तों सिर्फ आपको दिखा सकते हैं। यहाँ पर किस तरह से दिखाना है वह आप भी देख सकते हैं। यहाँ पर आपको दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं, यानी कि Ration Card और आपको क्यूआर, जैसे कि दोस्तों आपके आधार कार्ड में होता है क्यूआर, इसमें भी आपको क्यूआर कोड देखने को मिल जाएगा। और साथ ही दोस्तों जो आपकी Ration Card की कैटेगरी है, एपीएल है, एएपी है, किस तरह की है, उन सभी की जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाएगी। साथ ही दोस्तों Ration Card नंबर मिलेगा, हेड फैमिली का नाम आपको मिल जाएगा, साथ ही दोस्तों एफपीएस नेम आपको मिल जाएगा, डिस्ट्रिक्ट नेम, किस डिस्ट्रिक्ट किस डिस्ट्रिक्ट में आप रहते हैं, आपके ब्लॉक का नाम। अब दोस्तों फिर लास्ट में यहाँ पर जो Ration Card से नाम जुड़े हुए हैं, जिनकी यूनिट जुड़ी हुई है, यहाँ पर आपको उनके नाम दिख जाएंगे। दोस्तों इस Ration Card में छः यूनिट जुड़ी हुई हैं और ये स्मार्ट कार्ड आपके सामने है। अब download करने का ऑप्शन बताते हैं, प्रिंट निकलवाने का। यहाँ पर दोस्तों आखिरी में ये देख सकते हैं, यहाँ पर ये दिख जाएगा आपको ऑप्शन प्रिंट का, आपको इस पर क्लिक कर देना है तो आप प्रिंट कर सकते हैं, यानी कि प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं। दोस्तों जब आपके पास ये स्मार्ट कार्ड होगा तो फिर दोस्तों वहाँ पर आपको, जैसे आप पहले अंगूठा लगाते थे तो फिर आपको अंगूठा या फिर अपनी उंगलियां लगाने की आवश्यकता नहीं होगी। सिर्फ आपको Ration Card की दुकान पर जाना है और अपना स्मार्ट आईडी कार्ड उनको दे देना है। फिर दोस्तों वे क्यूआर कोड की, जो आपका क्यूआर कोड है दोस्तों, इसमें वे इसको स्कैन करेंगे। स्कैन करने के बाद वे आपको आपका राशन प्रोवाइड करा देंगे। जिन व्यक्तियों का फिंगरप्रिंट मशीन नहीं पकड़ पाती है, ये उनके लिए बहुत बड़ी खबर है। अब दोस्तों जो ये smart ration card है, ये अभी कुछ ही राज्यों में चल रहे हैं। धीरे धीरे दोस्तों सभी राज्यों में चल जाएंगे, क्योंकि अब हमारा इंडिया डिजिटल इंडिया हो रहा है।
दोस्तों, ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा। यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई भी सवाल है, कोई भी डाउट है, तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर हमसे पूछ सकते हैं, आपके सभी सवालों का जवाब दिया जाएगा। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि दोस्तों इस तरह की नई नई जानकारियाँ हम आपके लिए लेकर हाजिर होते रहते हैं समय समय से। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।